Good morning class first. आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, Chapter-6 Clothes. तो हम सभी जानते हैं we needs clothes to cover our body. हमें कपड़े क्यों ज़रूरी होते पहनना? ताकि हम अपनी बॉडी को अच्छे से कवर कर, कर सकें, अच्छे से ढक सकें। Cloth protect us from hot, cold, rain and dust. जो कपड़े होते हैं हमारे, जो क्लोथ्स होते हैं, वो हमें ठंडी से, गर्मी से, बारिश से और धूल से हमें बचाते हैं। Cloth make us look smart. और जो कपड़े होते हैं वो हमें स्मार्ट भी बनाते हैं। जब हम पार्टी में जाते हैं, अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं, या स्कूल जाते हैं जब यूनिफॉर्म पहनते हैं तो हम स्मार्ट लगते हैं, तो वो हमारी हेल्प करते हैं हमें स्मार्ट लगने में। और we wear different clothes according to season. हम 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 मतलब मौसम के साथ कपड़े अलग-अलग सीज़न में अलग-अलग कपड़े पहनते हैं। तो हम जानेंगे कि हम किस सीज़न में कौन से कपड़े पहनते हैं। टाइप्स ऑफ क्लोथ्स यानी कपड़ों के प्रकार। तो सबसे फर्स्ट है कॉटन क्लोथ्स, यानी कि जो कपड़े कॉटन से बनते हैं। We wear cotton clothes in summer. हम गर्मी में कॉटन क्लोथ्स पहनते हैं क्योंकि जो कॉटन क्लोथ्स होते हैं यानी कि सूती कपड़े होते हैं, वो हमारे जो पसीना आता है, क्योंकि गर्मी में बहुत पसीना आता है, तो वो बॉडी को, बॉडी से जो पसीना आता है वो उसे सोख लेते हैं और हमारी बॉडी में ठंडक पहुंचाते हैं, हमारे हमें थोड़ा सा मतलब कूल रखते हैं हमारी बॉडी को। और we get cotton from cotton plant. जो प्लांट होता है कॉटन का, उससे हमें कॉटन मिलती है, यानी कि रुई मिलती है, और उसी से फिर धागा तैयार होता है और उसी से कॉटन क्लोथ्स बनते हैं। जैसे कि ये कुर्ता है, शर्ट है, कॉटन की फ्रॉक है, ये सारे कॉटन क्लोथ्स हैं। नेक्स्ट है वूलन क्लोथ्स, यानी कि गर्म कपड़े, जैसे कि sweater, cap, muffler, gloves etcetera. तो अभी विंटर सीजन चल रहा है, तो जो वूलन क्लोथ्स हैं वो विंटर सीजन में पहने जाते हैं। Woollen clothes keeps our body warm, क्योंकि जो वूलन क्लोथ्स यानी जो गर्म कपड़े हैं, स्वेटर वगैरह, वह हमारी बॉडी को वार्म रखते हैं, यानी कि गर्म रखते हैं, जिससे हमें ठंडी नहीं लगती है। तो इसलिए विंटर में वूलन क्लोथ्स पहने जाते हैं। Woollen clothes are made from wool. और जो वूलन क्लोथ्स होते हैं, मतलब जो स्वेटर, मफलर, ये सारी चीज़ें होती है, वो वूल से मिलती है। और वूल हमें शीप से मिलता है, यानी कि जो भेड़ होती है उससे वूल बनता है और उसी से फिर स्वेटर बनेगा। तो वूलन क्लोथ्स विंटर में पहने जाते हैं और कॉटन क्लोथ्स समर सीज़न में पहने जाते हैं। समर सीज़न यानी गर्मी का मौसम और विंटर सीज़न यानी ठंडी का मौसम।
Rain coat and gum boots. आप लोग बारिश के सीज़न में रेन कोट पहनते होंगे, जब कहीं जाना है तो बारिश से बचने के लिए हम लोग रेन कोट और गम बूट्स पहनते हैं। गम बूट्स यानी जो बारिश से बचने के लिए जो जूते पहने जाते हैं बड़े वाले, वो इस टाइप के। और हम अम्ब्रेला का भी यूज़ करते हैं, ये रेन कोट है। During rain we wear rain coat and gum boots. जब बारिश का मौसम होता है तो हम रेन कोट और गम बूट्स पहनते हैं और हम अम्ब्रेला का भी यूज़ करते हैं। रेन में जब बारिश होती है तो हम अम्ब्रेला का भी यूज़ करते हैं, हमें बारिश से थोड़ा सा प्रोटेक्ट करते हैं। People living in different parts of our country wear different type of clothes. मतलब हमारे देश में, हमारी कंट्री में अलग अलग टाइप के लोग रहते हैं और अलग अलग टाइप के कपड़े पहनते हैं। जैसे कोई जीन्स पहनता है, कोई शर्ट पहनता है, कोई फ्रॉक पहनता है, कोई साड़ी पहनता है। वैसे तो कंट्री में अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइप के कपड़े पहनते हैं। नेक्स्ट है यूनिफॉर्म, यानी जो स्कूल में आप पहनते हो ना, वो यूनिफॉर्म कहलाती है। A uniform is a special cloth people wear at work. और यूनिफॉर्म जो होती है वो एक स्पेशल, मतलब एक स्पेशल प्रकार के कपड़े होते हैं जो लोग पहनते हैं जब वो जिस काम से जुड़े होते हैं या जिस काम को वो करते हैं तभी वो पहनते हैं। जैसे आप लोग स्कूल जाते हो तो आप लोग यूनिफॉर्म पहनते हो क्योंकि आपकी स्कूल की वो पहचान है, आप सारे एक जैसे ही यूनिफॉर्म में दिखते हो ताकि आप पहचान में आते हो कि आप किस स्कूल से हो। वैसे ही some people like doctor, soldier, policeman, postman, nurses etcetera wear uniform. वैसे ही जो डॉक्टर होते हैं, सोल्जर यानी कि सिपाही होते हैं, पुलिसमैन होते हैं, वो लोग भी यूनिफॉर्म पहनते हैं। जैसे डॉक्टर वाइट ड्रेस पहनते हैं तो हम लोग उन्हें पहचान लेते हैं कि ये डॉक्टर है। और जो सोल्जर है उनकी ड्रेस अलग होती है, पुलिसमैन होती हैं उनकी भी यूनिफॉर्म अलग होती है, तो वो सारे हम लोग पहचान जाते हैं कि ये पुलिसमैन है। नर्स है, नर्स की भी ड्रेस अलग होती है, उन्हें हमें उनकी ड्रेस से यूनिफॉर्म से पहचानते हैं। और बच्चों की भी स्कूल ड्रेस होती है, स्कूल यूनिफॉर्म होती है, उससे हम जान जाते हैं कि वो किस स्कूल से हैं। पोस्टमैन की भी यूनिफॉर्म अलग होती है। तो ये सारी यूनिफॉर्म होती है जिससे हम किसी व्यक्ति को या किसी बच्चे को जान पाते हैं कि वो कहाँ से है। Students wear a uniform when they go to school. जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो मतलब पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, वो यूनिफॉर्म पहनते हैं जब वो लोग स्कूल जाते हैं। इसी के साथ ही चैप्टर फिनिश होता है।